नमस्ते एंसस्तिरिकाल दोस्तों, वेलकम टू आर चैनल से दस्ते, दोस्तों आप सभी ने वल्ड वार टू के बारे में सुना ही होगा, जिसको USA ने जापान के हिरोशिमा एं नागसाकी पर एटमिक बॉंबिंग करके शान्त किया था, जिसका परिणाम जापान आज तक भु इंगेंस को साजा करते हुए बताया कि वहाँ एक 10 साल का बच्चा अपने भाई की डैड बोडी को पीट पर लादे हुए शंचन घाट में खड़ा था, वह इंतजार कर रहा था कि कब उसका नमबर आएगा, तब वह अपने भाई की बोडी को दफनानी के लिए दे दे, ज है मेरा भाई है, उसने अपने मोट को उतिन जोर से दबाए हुए था कि उसके मूझ से खून निकलने रगा, इस पिच्चर को जबान में आज सिंबल और स्टेंज की नाम से जाना जाता है, इस स्टोरी इस पेइनफुल बच इंस्पारिफ, कैसी लगी आप बच्च कुछ? झाल